Hello friends, दोस्तों आज का Topic बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम लोग डिस्कस करेंगे nested vlookup क्या होता है। तो इसमें हमें करना क्या है, यहाँ पे हमें एक टेबल मिली हुई है जिस पे हमें आइटम आईडी मिली हुई है A zero one, A zero two, A zero three इस तरीके से। अब हमें इसमें प्राइस फैच कराना है। तो अब इसमें हो क्या रहा है कि हमारे पास यहाँ पे दो टेबल हैं जिसमें हमें प्रोडक्ट दिए गए हुए हैं आइटम आईडी वाइज और यहाँ पे प्राइस दिया गया हुआ है प्रोडक्ट वाइज। तो अब हम लोग सीधे यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि प्राइस फेच नहीं करा सकते हैं। मतलब अगर आप चाहोगे कि ए ज़ीरो वन का मुझे प्राइस मिल जाए तो आपको दो तरीक़ों से फेच कराना पड़ेगा। सबसे पहले तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप उसका प्रोडक्ट फेच कराओगे। सबसे पहले प्रोडक्ट आप ढूंढोगे कि ए ज़ीरो वन का कौन सा है। तो मैंने यहाँ पे सर्च किया कि ए ज़ीरो वन का जो प्रोडक्ट है वो है आपका प्रोडक्ट फाइव। फिर आप क्या करोगे कि वो प्रोडक्ट सर्च करोगे प्राइस वाले टेबल में कि वो, वो वाला प्रोडक्ट जो है प्रोडक्ट फाइव वो कहाँ पे आ रहा है, प्रोडक्ट थ्री ये यहाँ पे आ रहा है प्रोडक्ट फाइव, और तब जाके आपको वो प्राइस आपको मिलेगा। ट्वेल्व पॉइंट सिक्स फोर है इसका प्राइस ए ज़ीरो वन का। तो इस तरीके से हमें ये मैनुअली यहाँ पे कराना पड़ रहा है। अभी तो हमारे पास छोटी टेबल है तो मान लीजिए टेन मिनट्स मुझे यहाँ पे लगेगा ऐसे सर्च कराने में। बाई चांस हमारे पास अगर टेबल बड़ी होगी तो हमारे पास कौन सा विकल्प है कि हम इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग इसमें Double vlookup लगाएंगे या फिर कह सकते हैं कि nested vlookup लगाएंगे। तो सबसे पहला जो vlookup लगाएंगे दोस्तों, पहले आप समझ लो है क्या, फिर मैं लगा के भी दिखा दूंगा। सबसे पहले जो vlookup लगाएंगे वो हम लोग प्रोडक्ट को सर्च करने के लिए लगाएंगे कि ए ज़ीरो वन में आखिर प्रोडक्ट कौन सा आ रहा है। जब हमें प्रोडक्ट यहाँ पे सर्च होके मिल जाएगा फिर हम लोग प्राइस सर्च कर सकते हैं प्रोडक्ट वाले टेबल से, मतलब ये प्राइस वाले टेबल से। जैसे मान लीजिए ए ज़ीरो वन का मैंने प्रोडक्ट फाइव पहले सर्च कर लिया, प्रोडक्ट फाइव है। फिर मैं क्या गया, मैंने सॉरी फिर मैंने क्या किया, फिर मैं प्राइस वाले टेबल में गया और प्रोडक्ट फाइव का मैंने यहाँ पे प्राइस सर्च कर लिया। तो इस तरीके से ये vlookup काम करेगा। तो Double vlookup काम करेगा सबसे पहले प्रोडक्ट निकालने के लिए, उसके बाद फिर प्राइस निकालने के लिए। अब ये करेगा कैसे, तो मैं क्या करूँगा, अलग-अलग यहाँ पे बताऊँगा, फिर मैं दोनों को मर्ज कर दूंगा समझाने के लिए, क्योंकि मैं एक ही में करूँगा तो आपको शायद समझ में ना आए। तो सबसे पहले हम लोग प्रोडक्ट निकालेंगे। तो मैं यहाँ पे प्रोडक्ट लिख देता हूँ थोड़ी देर के लिए, क्योंकि निकालना में प्राइस ही है, लेकिन समझाने के लिए मैं अभी यहाँ पे प्रोडक्ट लिख देता हूँ। और प्रोडक्ट निकालना बहुत ईजी है, पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया हुआ है कैसे प्रोडक्ट निकालेंगे, मतलब कैसे टेबल से हम लोग सर्च करेंगे। तो क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे vlookup और vlookup लगाने से पहले एक चीज़ और बता देता हूँ कि यहाँ पे मैंने इस टेबल का जो नाम है वो यहाँ पे प्रोडक्ट लिया हुआ है। ये देखिए प्रोडक्ट लिखा हुआ है, आप कुछ भी लिख सकते हो। और इस टेबल का जो नेम है वो मैंने क्या डिफाइन किया हुआ है, प्राइस डिफाइन किया हुआ है। याद रखिएगा इस टेबल का नेम क्या डिफाइन है, प्रोडक्ट, और इस टेबल का नाम क्या डिफाइन है यहाँ पे, प्राइस। कैसे करना है, पहले सेलेक्ट करना है, फिर प्राइस लिखना है, फिर एंटर कर देना है, तो ये प्राइस नेम आपका डिफाइन हो जाएगा। तो फिलहाल हमें यहाँ पे प्रोडक्ट करना है, तो यहाँ पे लिखेंगे vlookup, ब्रैकेट ऑन करेंगे। लुकअप वैल्यू में क्या देंगे, ये जो हमें आइटम आईडी है जिसके अगेंस्ट हमें ये प्रोडक्ट सर्च कराना है। उसके बाद टेबल एरे, टेबल एरे में टेबल का नाम दे देंगे। टेबल का नाम मैंने भी आपको बताया था कि इसका नाम मैंने क्या दिया है, प्रोडक्ट दिया हुआ है, तो यहाँ पे प्रोडक्ट लिख देंगे। ये रहा टेबल का नेम, प्रोडक्ट आ रहा है, आप इसको सर्च, अ, सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर पूछ रहा है, तो प्रोडक्ट कहाँ दिया गया, ये हो गया हमारा फर्स्ट कॉलम और ये हो गया हमारा सेकंड कॉलम इस टेबल में। तो हम यहाँ पे सेकंड दे देंगे क्योंकि प्रोडक्ट नेम जो हमारे लिखे हुए हैं वो सेकंड कॉलम में लिखे हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे फॉल्स, फॉल्स भी लिख सकते हैं और ज़ीरो भी लिख सकते हैं। अभी मैं फ़िलहाल यहाँ पे फॉल्स लिख रहा हूँ। जो नए लोग ये वीडियो देख रहे हैं, जिन्होंने पिछली वीडियो नहीं देखी vlookup की, उनको शायद समझ में ना आया अगर मैं ज़ीरो लगा दूंगा। तो यहाँ पे फॉल्स लगा रहा हूँ। फॉल्स का मतलब होता है अभी एग्जैक्ट मैच। फिलहाल अभी आपको फॉल्स लगाना है, उसके बाद एंटर करना है। तो यहाँ पे आपको प्रोडक्ट यहाँ पे सर्च होके आ जाएंगे। किस आईडी के अगेंस्ट में कौन सा प्रोडक्ट है, जैसे ए ज़ीरो फाइव में प्रोडक्ट थ्री है, तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे ये प्रोडक्ट आ गया है। अब कुछ लोग कहेंगे कि ये आप प्रोडक्ट यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं, इतनी मेहनत करने की ज़रूरत है। तो इसलिए ज़रूरत है, मान लीजिए आईडी आपकी अगर ऊपर नीचे होती, जैसे मैंने मान लीजिए यहाँ पे ए ज़ीरो वन लिख दिया और यहाँ पे ए ज़ीरो फोर लिख दिया, तब हम यहाँ पे कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते थे। तो देखिए इसने अपने आप यहाँ पे फैच कर लिया है कौन सा प्रोडक्ट है। अब क्या है, अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे आ, एक कॉलम एक कॉलम यहाँ पे इंक्रीज कर देता हूँ। अब यहाँ पे हम लोग यहाँ पे प्राइस फैच कर सकते हैं दोस्तों। इसको थोड़ा सा इधर कर देते हैं। तो प्राइस कैसे फैच करेंगे, अब ये हमारे पास प्रोडक्ट आ गए हैं, तो प्रोडक्ट के अगेंस्ट में हम लोग यहाँ पे प्राइस फैच कर सकते हैं प्राइस वाले टेबल से। तो कैसे करेंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे, vlookup लिखेंगे, लुकअप वैल्यू अब हमारी चेंज हो जाएगी। अब हमारी ए ज़ीरो फोर से अब हमारी जो लुकअप वैल्यू हो जाएगी प्रोडक्ट सेवन हो जाएगी, क्योंकि ये प्रोडक्ट, ये प्राइस वाले टेबल में प्रोडक्ट दिए गए ओनली, इसमें आइटम आईडी नहीं दी गई हुई है। कॉमा, टेबल कौन सी है हमारी, टेबल हम होगी हमारी प्राइस वाली, क्योंकि हमें प्राइस चाहिए। कॉमा, कॉलम इंडेक्स नंबर क्या है, सेकंड, ये हो गया फर्स्ट, ये हो गया सेकंड, हमें प्राइस चाहिए, प्राइस लिखा हुआ है सेकंड कॉलम में। कॉमा, और यहाँ पे फिर से हम लोग यहाँ पे फॉल्स टाइप कर देते हैं और एंटर। तो ये अब हमारा प्राइस आ गया है।
लेकिन जो हमने शुरुआत में देखा था तो उसमें ये तो था ही नहीं। अगर हम इसको हाइड कर दें ऐसे तो अब हमें ये चाहिए था, लेकिन अभी इसमें एक कॉलम इंक्लूडेड है, बी कॉलम इसमें हेल्प कर रहा है। तो उस बी कॉलम को हटाने के लिए क्या करेंगे, हमें उनको, हमको इसके, सॉरी, हमें इसको Nested में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे करेंगे देख लीजिए एक बार। पहले क्या करेंगे, ये जो हमें प्रोडक्ट निकाला हुआ है इसको हम यहाँ पे कॉपी कर लेंगे, इस वाले फॉर्मूले को यहाँ तक, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। और अब ये जो प्रोडक्ट निकला हुआ है, ये जो बी थ्री पड़ा हुआ है, इस बी थ्री की जगह हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो हो गया vlookup के अंदर में vlookup. अब ये vlookup क्या करेगा, ये प्रोडक्ट लेके आएगा और जैसे ही प्रोडक्ट लाएगा वैसे ही हमें पता चल जाएगा कि प्राइस वाले टेबल में उसका क्या प्राइस है, और एंटर कर देंगे। तो अब हमारा हमको इस कॉलम की कोई नीड नहीं है, क्योंकि ये कॉलम हमने इसमें इंक्लूड करा लिया है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे Nested vlookup लगा सकते थे। इसको मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ, अब इसकी कोई नीड नहीं है क्योंकि, तो देखिए अब कुछ नहीं हुआ फॉर्मूले में यहाँ पे। और यहाँ पे आप आराम से आपका आइटम आईडी और ये प्राइस आ चुका है। तो ये था nested vlookup. Vlookup के अंदर vlookup, एक बार फॉर्मूला देख लीजिए क्या है। पहले हमने vlookup यूज़ किया, फिर vlookup से हमने क्या किया, vlookup से पहले हम प्रोडक्ट लेके आ गए और प्रोडक्ट लाने के बाद जैसे ही प्रोडक्ट यहाँ पे दिख गया, ये देखिए ये पूरा यहाँ पे प्रोडक्ट यहाँ पे सर्च करके लाएगा, और जैसे ही इसको प्रोडक्ट मिल गया तो उसने अपने आप यहाँ पे प्राइस फैच कर लिया। ये देखिए, ये देखिए ट्वेंटी नाइन पॉइंट थ्री नाइन आ गया है। ए ज़ीरो फोर कौन सा प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट सेवन, और प्रोडक्ट सेवन ये रहा हमारा ट्वेंटी नाइन पॉइंट थ्री नाइन, बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो ये ऐसे वर्क कर रहा है दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें, excel with mukul को। अगर आप यूट्यूब पे हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए आगे की नोटिफिकेशन के लिए, जिससे आप नोटिफिकेशन आती रहे आपके पास, और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, गुड बाय दोस्तों।